नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। चलिए समय नष्ट न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा दोस्त, और साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि हम ऐसी वीडियो और आपके सामने ला।
दोस्तों चलिए दोस्तों आज बात करने वाले हैं Dopar injection के बारे में। यह किसके लिए होता है, कैसे प्रयोग करते हैं, क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ बताएँगे आपको। लेकिन आप वीडियो को अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको इसके बारे में पूरी तरह से जानकारी नहीं मिल पाएगी मित्रों। ठीक है दोस्त, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यह Dopar injection है, इसका साल्ट क्या है, dopamine_HCL इसका साल्ट है। चलिए मैं अब आपको बताऊंगा कि यह किसके लिए फ़ायदा करता है। ठीक है दोस्त, ये देखिए हाई ब्लड प्रेशर के लिए ये काम करता है। हाई ब्लड प्रेशर क्या है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। ठीक है दोस्त, चलिए अब आपको हम बताते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर क्या है। हाई ब्लड प्रेशर यानी कि उच्च रक्तचाप एक सामान्य बीमारी है जिसमें आपकी धमनियों में रक्त का दबाव समय के साथ धीरे-धीरे बढ़कर इतना अधिक हो जाता है कि इसकी वजह से स्वास्थ्य समस्याएं होने लगती है, जैसा कि हृदय रोग। हाई ब्लड प्रेशर या रक्तचाप दो चीज़ों से निर्धारित होता है, हृदय द्वारा पंप किए गए ब्लड की मात्रा और धमनियां यानी कि आर्टरीज में रक्त प्रवाह के खिलाफ प्रतिरोध। इसलिए आपका हृदय जितना ज़्यादा पंप करता है और आपकी आर्टरीज जितनी पतली होती है, आपका ब्लड प्रेशर उतना ही अधिक होता है। ठीक है दोस्त, ब्लड प्रेशर सालों तक बिना किसी लक्षण के बढ़ सकता है, इसलिए इस बीमारी को अक्सर साइलेंट किलर भी कहा जाता है। सौभाग्य से हाई बीपी, जिसे मेडिकल भाषा में हाइपरटेंशन कहते हैं, आसानी से पता लगाया जा सकता है और एक बार ब्लड प्रेशर हाई होने का पता लग जाए तो आप दवा और स्वास्थ्य जीवन शैली से इसे नियंत्रण कर सकते हैं। अगर बीपी कंट्रोल ना हो और बहुत समय तक बढ़ रहा हो तो इसकी वजह से हार्ट अटैक और स्ट्रोक सहित कई गंभीर समस्याएं का सामना करना पड़ सकता है।
चलिए दोस्त, ये देखिए प्रेगनेंसी के टाइम में अगर हाई ब्लड प्रेशर हो तो उसके लिए भी यह काम करता है, बहुत अच्छा कारगर होता है। ठीक है दोस्त, चलिए मैं आपको बताऊंगा इसका प्रयोग कैसे करते हैं। ठीक है दोस्त, डॉक्टर अवित्री के अनुसार देते हैं, यानी कि आवश्यकता के अनुसार इसे देते हैं। लेकिन ये देखिए हाई ब्लड प्रेशर की बात है तो मेरा पूरा कहना है कि आप इस दवा को प्रयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेके उस दवा का ही प्रयोग करें।
ठीक है दोस्त, चलिए मैं बताना चाहूँगा यह जानकारी Offline और online के madhayam से बताई गई है। मेरे madhayam से बताई गई किसी भी दवा का प्रयोग करने से पहले एक बार doctor से सलाह लेके ही उस दवा का प्रयोग करिएगा। ठीक है दोस्त, चलिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियो मिल सके। अब वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए ताकि सभी लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। ठीक है दोस्त, और किसी भी दवा संबंधित जानकारी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, उसके बारे में मैं वीडियो तुरंत लेकर आऊँगा। ठीक है दोस्त, अभी के लिए टाटा बाय बाय।